Ruturaj Gaikwad century. सलामी बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ ने लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेले जा रहे मुकाबले में शतक लगाया है। कप्तान गायकवाड़ ने छप्पन गेंद में सौ रन पूरे किए। कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ ने लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ मुकाबले में शतक जड़ दिया है। पहले बल्लेबाजी करने उतरी चेन्नई सुपर किंग्स की शुरुआत अच्छी नहीं थी। रहाणे सस्ते में पवेलियन लौट गए। हालांकि सलामी बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ ने एक छोर को संभाले रखा और शतकीय पारी खेली। ऋतुराज गायकवाड़ का आईपीएल में ये दूसरा शतक है। इससे पहले ऋतुराज आगला गायकवाड़ ने दो हज़ार इक्कीस में शतक लगाया था। ऋतुराज गायकवाड़ बतौर कप्तान चेन्नई सुपर किंग्स के लिए शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं। चेन्नई सुपर किंग्स के सलामी बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ ने चौवन गेंद में ग्यारह चौके और तीन छक्के की बदौलत सौ रन पूरे किए। ऋतुराज ने अट्ठाईस गेंद में पहले पचास रन पूरे किए। इसके बाद उन्होंने अगले पचास रन अट्ठाईस गेंद में बनाए। ऋतुराज गायकवाड़ और उनके सलामी जोड़ीदार अजिंक्य रहाणे के बीच सिर्फ चार रन की साझेदारी हुई। डेरिल मिचेल ने दस गेंद में ग्यारह रन बनाए। रविंद्र जडेजा उन्नीस गेंद में सोलह रन बनाकर आउट हुए। इसके बाद ऋतुराज गायकवाड़ और शिवम दुबे के बीच चौथे अगला विकेट के लिए सत्तर से ज्यादा रन की साझेदारी हुई। आईपीएल दो हज़ार चौबीस में टीम की कमान संभालने वाले ऋतुराज गायकवाड़ बतौर कप्तान चेन्नई सुपर किंग्स के लिए शतक लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। M S Dhoni Chennai Super Kings के लिए करीब पंद्रह साल तक कप्तान रहे, लेकिन वह शतक नहीं लगा सके। ऋतुराज गायकवाड़ चेन्नई के लिए खेलते हुए दो शतक लगाने वाले तीसरे बल्लेबाज बन गए हैं। उनसे पहले मुरली विजय और शेन वॉटसन ये कारनामा कर चुके हैं। लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स ने ऋतुराज गायकवाड़ के शतक की बदौलत बीस ओवर में चार विकेट खोकर दो सौ दस रन बनाए हैं। ऐप पर पड़े गायकवाड़ साठ गेंद में एक सौ आठ रन बनाकर नाबाद लौटे। उन्होंने अपनी पारी में बारह चौके और तीन छक्के लगाए। शिवम दुबे ने सत्ताईस गेंद में छियासठ रन की तूफानी पारी खेली। उन्होंने पारी में सात छक्के जड़े।